दोस्तों फाइनली यहाँ पे आप लोगों के सामने है oppo reno 12 का सीरीज़। ये देखा जा रहा है कि MediaTek processor से, और जो डिज़ाइन यहाँ पे ख़ास करके देखी जा रही है वो पहले के ही मुकाबले में कहीं ना कहीं इसकी जो डिज़ाइन की गई है, जैसे कि पीछे का बैक पैनल है, हालांकि ये एक बम निकले हुए हैं इसके कैमरे के पीछे का, और दो इसमें रिंग फिट किए गए हैं। बस उसके नीचे से आपको एक लाइंस में इसके देखने को मिल रहा है कैमरे, और फिर एक तीसरा जो फ्लैश है वो आपको जो सर्कुलर बना हुआ है कैमरे का उसके नीचे रखे गए हैं। बस पीछे और नीचे की ओप्पो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। अब फाइनली अगर हम बात करें दोस्तों, जैसे इसके फीचर्स स्पेसिफिकेशंस हैं, यहाँ पे MediaTek Dimensity 9200 MTK DX2 chipset से बताया जा रहा है। इस फ़ोन में 12 GB RAM के साथ 256 GB का और 512 GB का स्टोरेज ऑप्शंस में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा इनके कुछ स्पेसिफिकेशंस भी यहाँ बताए गए हैं, जैसे कि स्मार्टफोन में 6.7 इंच का फुल HD plus OLED display है और इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट जैसे कि डिस्प्ले कवर्ड एजेस के साथ है। oppo reno 12 के कैमरे स्पेसिफिकेशंस भी यहाँ बताए गए हैं, जहाँ स्मार्टफोन में 50 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा देखने को मिल सकता है, जिसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशंस है, OIS का भी होगा। इसके साथ में 8 मेगापिक्सल्स और 50 मेगापिक्सल्स के दो अदर लेंस भी होंगे। कैमरे में 2x optical zooms का फीचर्स होने की बात यहाँ आई गई है। सेल्फी के लिए स्मार्टफोन में 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और जिसमें डिवाइसेस में बैटरी की कैपेसिटी 5000 mAh की बैटरी होगी, जिसके साथ 67 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा। IP65 भी रेटिंग होगी। सीरीज़ को जून के 2024 में लॉन्च किए जाने की बात है, जहां पर oppo reno 12 की और 12 Pro हो सकते हैं, 12 Pro Plus हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए जो लीक सामने है वो oppo reno 12 की जो प्राइस बताई जा रही है वो 41,500 रुपये के आसपास में है। वहीं प्रो की जो प्राइस है वो 63,000 रुपये के आसपास में लगाई जा रही है। और हालांकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसमें जो लीक्स के सामने है शुरुआती मॉडल्स के बारे में, MS power users की रिपोर्ट के हिसाब से oppo reno 12 और oppo reno 12 Pro को कंपनी ने MediaTek MTK 224M chipset के साथ इस्तेमाल करेगी। हालांकि ये चीज़ डेट वगैरह तय नहीं है, लेकिन इतना बताया गया है इस रिपोर्ट के हिसाब से ये आपको जून के महीने में ही लॉन्च करेगी, जहां पर सिंगल वेरिएंट में होगा। और हालांकि ये अपने होम मार्केट चाइना में शुरुआत करेगी, ग्लोबल लेवल पे कब कैसे आता है इसका अभी तक कोई जिक्र नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो यहाँ तक के वीडियो अगर पसंद आ जाए जब लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।